गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके YouTube channel current GKwithrevision। Myself Rakesh Kumar. आज अपने बात करते हैं ट्वेल्थ फरवरी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की। सो, सबसे पहले लास्ट वीडियो के रिवीजन की बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, 300 टेस्ट विकेट लेने वाले तीसरे भारतीय पेसर कौन बने हैं? सो ईशांत शर्मा बने हैं। ये इनसे पहले जो 300 विकेट लिए थे पेसर की फॉर्म में वो कपिल देव और जहीर खान ने लिए थे। ईशांत शर्मा जो है वो सिक्स्थ बॉलर बने हैं 300 विकेट से ज़्यादा लेने वाले भारतीय में। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस राज्य में भारत का पहला थंडर स्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड स्थापित किया जाएगा? सो उड़ीसा के अंदर पर्टिकुलर इसको स्टैब्लिश किया जाएगा। उड़ीसा के जो बालासोर द्वीप है वहाँ पर इसको स्टैब्लिश किया जाएगा। फिर बात करते हैं किस देश में भारत के नए सहतूत डैम का निर्माण करेगा? सो अफगानिस्तान के अंदर इसको निर्माण किया जाएगा। फिर बात करते हैं हाल ही में किस शहर में राष्ट्रीय बागवानी मेला 2021 स्टार्ट किया गया? सो बेंगलुरु के अंदर बेसिकली इसको आयोजन किया गया, जो कि पर्टिकुलर एट फेब से ट्वेल्थ फरवरी तक इसका आयोजन वहां पर किया जा रहा है। और ये जो किया जा रहा है वो institute of horticulture research institute के द्वारा किया जा रहा है, जो कि आई सी ए आर की एक सब बॉडी है। फिर बात करते हैं कौन सा देश ब्लूमबर्ग इनोवेशन इंडेक्स में टॉप पे रहा है। सो साउथ कोरिया जो है इसके अंदर टॉप पे रहा है। और इंडिया की यदि अपने बात करते हैं तो ये फिफ्टीथ पोजीशन जो है उसके ऊपर रहा है। टोटल 60 जो कंट्रीज़ है इसको इसके अंदर शामिल किया गया था, जिसके अंदर इंडिया का 50वां स्थान है। फिर बात करते हैं प्रत्येक वर्ष विश्व दलहन दिवस जो है टेंथ फरवरी को मनाया जाता है और ये जो सबसे पहले बनाया गया था 2019 के अंदर ये मनाया गया था। फिर बात करते हैं किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री ने मुख्य मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा को स्टार्ट किया। सो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा बेसिकली ये स्टार्ट किया गया है। और इस प्रतियोगिता के अंदर जो भी बॉयज़ है या गर्ल्स होंगे जो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे उनमें से फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो कि फर्स्ट वन थाउजेंड टॉप पे रहेंगे उनको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। फिर बात करते हैं by many a happy accident recollection of life पुस्तक के लेखक जो है मोहम्मद हमीद अंसारी जी हैं, जो कि हमारे देश के पूर्व उपराष्ट्रपति भी रहे हुए हैं। अब बात करते हैं आज के वीडियो के फर्स्ट क्वेश्चन की। So VLCC फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2020 का जो ताज है किसे पहनाया गया या फिर ये किसने जीता? सो तेलंगाना की रहने वाली Manasa varanasi ने पर्टिकुलर ये जीता है। ये एक इंजीनियरिंग भी इंजीनियर भी है। फिर बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शंस हैं उनकी, जैसे मनिका शेकोन की बात करते हैं, ये हरियाणा की रहने वाली है और ये दूसरे नंबर पे रही है। फिर बात करते हैं मान्या सिंह जो कि उत्तर प्रदेश की रहने वाली है और ये इसके अंदर थर्ड पोजीशन पे रही है। फिर बात करते हैं सुमन राव जो कि 2029 की जो मिस वर्ल्ड थी। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, सो पहली जो मिस इंडिया थी वो 1964 के अंदर बनी थी और उनका नाम था मेहर कैस्टिलिनो मिस्त्री था। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो, कर्नाटका राज्य के थर्टी फर्स्टवें डिस्ट्रिक्ट का नाम क्या है? सो, इसका नाम है विजयनगर। और ये जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ के जो बल्लारी डिस्ट्रिक्ट था उससे अलग होकर मनाया गया था। फिर यदि अपने बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शन हैं उनकी, जैसे मायालथुरी, ये जो है पर्टिकुलर तमिलनाडु का थर्टी एट्थ वहाँ जो डिस्ट्रिक्ट बना था और ये नागापट्टनम जो वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है उससे होकर अलग होकर ये बना था। फिर अपनों ने यहाँ पर जो बात की है वो पर्टिकुलर कर्नाटका स्टेट की बात करें है तो कर्नाटका स्टेट की अपने बात करते हैं। यहाँ पर ही आपको इंडिया का मैप शो किया गया है और ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है कर्नाटका का शो किया गया है। सो कर्नाटका के साथ इंडिया के डिफरेंट स्टेट जैसे कि महाराष्ट्र हुआ, तेलंगाना हुआ, आंध्र प्रदेश हुआ, तमिलनाडु हुआ, केरला हुआ और गोवा हुआ, इनकी बाउंड्री इसके साथ टच होती है। तो इस तरह से टोटल सिक्स जो स्टेट्स है उनकी बाउंड्री कर्नाटका स्टेट के साथ टच होती है। फिर अपने बात करते हैं कर्नाटका स्टेट के बारे में। सो यहाँ की जो कैपिटल है बेंगलुरु, यहाँ के चीफ मिनिस्टर जो है बी एस येदियुरप्पा जी है, गवर्नर यहाँ के वजुभाई बाला। और फॉर्मेशन जो हुआ स्टेट का फर्स्ट नवंबर 1956 को हुआ। यहाँ का जो राज्य फूल है या फ्लोर वो लोटस है, कमल। नेशनल पार्क की बात करते हैं तो बांदीपुर नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है, Bannerghatta national park, Kudremukh national park, Nagarhole national park और अंसी नेशनल पार्क यहाँ पर प्रेजेंट है। इसी तरह से यदि रिवर्स की बात करते हैं तो कृष्णा रिवर, कावेरी हुआ, पेनियार हुआ, नेत्रावती हुआ, कालंदी हुई, मंजारा हुई, पलराव, शेरावती, भीमा और तुंगभद्रा रिवर्स यहाँ पर प्रेजेंट है। यदि अपने डांसर्स की बात करते हैं तो यक्षगान डांस जो कि एग्जाम के अंदर पूछा गया है, सुग्गी कुनिथा डांस और करगा डांस यहाँ पर प्रेजेंट है, यहाँ पर किए जाते हैं। फिर यदि विधानसभा की बात करते हैं तो 224 सीट्स विधान परिषद की 75, लोकसभा की 28 और राज्यसभा की 12 सीट्स यहाँ पर प्रेजेंट है। अब ये तो अपने विधान परिषद की बात करते हैं तो इंडिया के अंदर प्रेजेंट टाइम के अंदर सिक्स स्टेट जैसे कि उत्तर प्रदेश हुआ, बिहार हुआ, महाराष्ट्र हुआ, कर्नाटका हुआ, तेलंगाना हुआ और आंध्र प्रदेश, टोटल ये सिक्स स्टेट्स है जहाँ पर अभी प्रेजेंट टाइम के अंदर विधान परिषद मौजूद है। अब अपने बात करते हैं current news of Karnataka state के बारे में। सो नीति आयोग के अनुसार एक रिपोर्ट पेश की गई जिसके अंदर कहा गया था जो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स के अंदर जो टॉप पे रहा था वो 2019 की रिपोर्ट के अनुसार कर्नाटका जो है इसके अंदर टॉप पे रहा था। इसी तरह से भारत का पहला जो आर्ट पार्क है वो भी यहीं पर बनाया गया। और यदि अपने इस आर्ट पार्क की फुल फॉर्म की बात करते हैं तो artificial intelligence and robotics technology park इसकी रखी गई। आर्थिक स्पंदन लोन स्कीम जो है यहाँ पर स्टार्ट की गई। भारत की पहली एयर इंटीग्रेटेड एम्बुलेंस सेवा है वो यहाँ पर स्टार्ट की गई। इन्फोसिस, विप्रो, इसरो हॉल के जो मुख्यालय है वो भी यहीं पर प्रेजेंट है। इसको भारत की सिलिकॉन घाटी के नाम से भी जाना जाता है। भारत का सबसे लंबा जो प्लेटफॉर्म है वो श्री सिद्धारूढ़ स्वामी जी अभी कर्नाटका के अंदर ही बनाया जा रहा है। नमस्ते ओवर हैंडशेक स्कीम यहाँ पर स्टार्ट की गई। मेगा संदेश ऐप यहाँ पर लॉन्च किया गया और जनसेवक योजना यहाँ पर स्टार्ट की गई है। सो ये कुछ स्कीम्स है जो यहाँ पर स्टार्ट की गई है। अब यदि बात करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो अभी हाल ही में होप मंगल मिशन जो है वो किस देश से संबंधित है? ये जो है पर्टिकुलर यूएई जो कंट्री है उससे रिलेटेड है। यूएई कंट्री के द्वारा लास्ट ईयर जो है ये मार्स मिशन को लॉन्च किया गया था और अभी ये जो उनका सैटेलाइट है या फिर अपने बात करते हैं जो मिशन है पर्टिकुलर जो मार्स प्लांट है उसकी ऑर्बिट के अंदर इसने एंटर कर लिया है। और ये यहाँ पर एंटर करने के बाद अब वहाँ पर उसकी जो मंगल ग्रह है उसके जो एटमॉस्फेयर है उसके बारे में इसकी स्टडी करेगा। फिर अपनी बात करते हैं ये जो मिशन है पर्टिकुलर वहाँ की एक साइंटिस्ट जो कि एक वुमन है उनके अंडर में चल रहा है जिनका नाम सारा अल अमीरी जी है। फिर बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शंस हैं उनके, जैसे बांग्लादेश की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ समय पहले अभी हाल में फोर्टीनथवा इंटरनेशनल बाल फिल्म फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया था। अफ़गानिस्तान की बात करते हैं तो यहाँ पर इंडिया के द्वारा अभी हाल ही में जो एक डैम है सैतूत डैम, उसका निर्माण वहाँ पर किया जाएगा और इससे पहले इंडिया के द्वारा वहाँ पे सलमा नाम से डैम भी बनाया गया है। फिर यदि अपने नाइजीरिया की बात करते हैं तो यहाँ की एक फीमेल इकोनॉमिस्ट है जिस जिनको डब्ल्यूटीओ का प्रेसिडेंट या फिर डीजी अभी बनाया गया है, जिनका नाम आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे। फिर अपने यहाँ पर बात की है यूएई के बारे में, सो बात करते हैं यूएई कंट्री के बारे में। यहाँ पर आपको यूएई का जो ये वाला जो पोर्शन है वो दिखाया गया, ये वाला आपका यूएई है और इसके साथ जो अनदर कंट्री है जैसे सऊदी अरबिया कंट्री हुई और ओमान कंट्री हुई, इनकी बाउंड्री इनके साथ टच होती है। बाकी इधर इसके जो है जो पर्शियन गल्फ है वो यहाँ पर प्रेजेंट है। फिर ये अपनी यदि बात करते हैं यूएई की कैपिटल अबू धाबी है, यहाँ की जो करेंसी है वो दिरहम नाम से चलती है। प्रेसिडेंट जो है यहाँ के खलीफा बिन जायद अल नाहयान जी हैं। होप मार्स मिशन जो है जिसकी अपनी बात की है वो 20 जुलाई 2020 को जो है लॉन्च किया गया था। और जो आ, ये अपने एरिया है यूएई वाला या फिर ये वाला जो पूरा पोर्शन है, यहाँ पर जो first nuclear power plant start किया गया था जिसका नाम बरखा था। इसी तरह से यहाँ पर new natural gas reserve discovered किए गए थे जिसकी कैपेसिटी 80 ट्रिलियन क्यूबिक फीट है। अबू धाबी को जो है world leading sports tourism destination भी घोषित किया गया था। शारजा इंटरनेशनल बुक फेयर जो है 2019 नाइनटीन का वो भी यहीं पर हुआ था। और एग्री ओटा ई मार्केट प्लेस भी यूएई कंट्री के द्वारा भी हाल ही में स्टार्ट किया गया था। फिर बात करते हैं, यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप इसे लाइक कीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GK with revision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो ये बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिए। इसको प्रेस करना कंपलसरी है क्योंकि जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो मेरे द्वारा दी गई हर इंफॉर्मेशन का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। कौन से हवाई अड्डे को एसीआई एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल का voice of the customer award से सम्मानित किया गया? सो कैम्पागौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि बेंगलुरु के अंदर प्रेजेंट है उसको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और इसको ये जो अवार्ड दिया गया है पर्टिकुलर कोविड नाइन्टीन के दौरान जो भी यहाँ के कस्टमर्स थे उनको प्रायोरिटी देने, उनकी जो भी प्रॉब्लम्स थी उनको सॉल्व करने के लिए इनको इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। फिर जो बाकी के ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करते हैं तो ये भारत का पहला ऐसा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना था जो कि पूरी तरह से सोलर पावर से ऑपरेट हो रहा था। फिर बात करते हैं दे, देवी अहिल्याबाई होलकर जो एयरपोर्ट है पर्टिकुलर ये मध्य प्रदेश के अंदर प्रेजेंट है और ये एनटीपीसी के एग्जाम में पूछा गया था कि ये कहाँ पर प्रेजेंट है। इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं पुदुचेरी एयरपोर्ट की, सो एयरपोर्ट अथॉरिटी का ये पहला ऐसा एयरपोर्ट था जो कि सोलर पावर से कम्प्लीटली संचालित हो रहा है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो किसने wildlife photographer of the year people's choice award प्रतियोगिता में फर्स्ट पोजीशन या फर्स्ट अवार्ड हासिल किया है? सो रॉबर्ट इरविन जो कि ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं उनको इस कैटेगरी के अंदर फर्स्ट पोजीशन मिली है। और उनके द्वारा जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर कुछ समय पहले वहाँ के जो जंगल्स थे वहाँ पर जो आग लगी थी उसकी एक फ़ोटो खींची गई थी जो कि ड्रोन के द्वारा इनके थ्रू ली गई थी। सो उन्हीं को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है जो कि इसके अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रहे हैं। और ये जो अवार्ड है या फिर ये जो कॉन्टेस्ट है वो जो रिलीज़ किया जाता है वो नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम के द्वारा किया जाता है। फिर अपने जो बाकी के ऑप्शन हैं उनकी बात करते हैं, जैसे ऐश्वर्या श्रीधर की बात करते हैं तो ये भारत की रहने वाली है और उनको 2019 या 20 के लिए जो photographer of the year award से सम्मानित किया गया था इंडिया के लिए। और सेर्गेई गोर्सकोवा जो कि रशिया के रहने वाले हैं इनको photographer of the years 2020 से सम्मानित किया गया था। फिर यदि अपने ग्रेटा थनबर्ग की बात करते हैं तो ये एक पर्यावरण इकोनॉमिस्ट है। फिर बात करते हैं पर्यावरण कार्यकर्ता है ग्रेटा थनबर्ग। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो, प्रत्येक वर्ष 11 फरवरी को या 11 फेब को कौन सा दिवस मनाया जाता है? सो, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एंड सी, International day of women and girls in science ये पर्टिकुलर डे मनाया जाता है। ये जो डे है पर्टिकुलर वुमेन्स और गर्ल्स साइंस को आगे बढ़ावा देने के लिए किस तरह से आगे बढ़ चढ़कर उसमें हिस्सा ले, उसी के लिए पर्टिकुलर ये डे मनाया जाता है। और ये जो डे फर्स्ट टाइम मनाया गया था वो 2016 के अंदर इसको मनाया गया था। फिर यदि अपने बात करते हैं इस बार की जो इसकी थीम रखी गई है वो women scientist at the forefront of the fight against COVID nineteen इसकी थीम रखी गई। फिर यदि अपने बात करते हैं वर्ल्ड यूनानी डे भी इसी दिन पर्टिकुलर मनाया जाता है और ये जो डे है पर्टिकुलर हाकिम अजमल खान जी की याद में मनाया जाता है। हाकिम अजमल खान ने बेसिकली जो यूनानी पद्धति थी उसके एक ये आयुर्वेदाचार्य थे। फिर बात करते हैं इंटरनेशनल एपिलेप्सी डे जो कि फरवरी मंथ के सेकंड जो मंडे आता है उस दिन पर्टिकुलर ये डे हमेशा मनाया जाता है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो, अभी हाल ही में M R F tyre ICC men's test player ranking में कौन शीर्ष पे रहा है, ये जो लिस्ट है पर्टिकुलर आईसीसी के द्वारा अभी हाल ही में जारी की गई है। सो, इसके अंदर जो टेस्ट प्लेयर के अंदर फर्स्ट पोजीशन पे रहे हैं जो वो केन विलियमसन रहे हैं जो कि न्यूजीलैंड के कैप्टन हैं। इसी तरह से स्टीव स्मिथ जो है पर्टिकुलर इसके अंदर सेकंड पोजीशन पे रहे हैं, जोए रूट जो है वो थर्ड पोजीशन पे रहे और विराट कोहली जो है इस लिस्ट के अंदर फिफ्थ पोजीशन पे रहे हैं। और फोर्थ पोजीशन पे ऑस्ट्रेलिया के जो मार्क्स लैबसबर्ग है वो इसके अंदर फोर्थ पोजीशन पे रहे हैं। इसी तरह से यदि अपने बॉलर्स की बात करते हैं तो बॉलर के अंदर जो फर्स्ट पोजीशन हासिल की है वो ऑस्ट्रेलिया के पैट किमंसन से प्राप्त की है। फिर अपने बात करते हैं आईसीसी के बारे में। सो आईसीसी की जो स्थापना हुई थी वो 1909 के दौरान हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर प्रेजेंट है। और इसके जो प्रेसिडेंट है वो न्यूजीलैंड के ही रहने वाले हैं जिनका नाम ग्रेग बार्कले है। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। सो अभी हाल ही में इंडिया रेटिंग रिसर्च के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21-22 के लिए भारत की जो जीडीपी दर है वो क्या रहने का अनुमान लगाया। सो इनके द्वारा 10.4% रहने का अनुमान लगाया गया है। फिर इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं 11% जो है वो एसबीआई के द्वारा रहने का अनुमान लगाया गया है और 10.1 जो है वो इकरा के द्वारा लगाया गया है। इसी तरह से जो 7.4% है ये 2021 के लिए जीडीपी दर रहने का अनुमान एसबीआई के द्वारा लगाया गया है। यहाँ पर ये रेटिंग एजेंसी है जो कि आपको दिखाई गई है कि किस रेटिंग एजेंसी के द्वारा भारत की क्या रेटिंग रह सकती है वो यहाँ पर पूरी आपको शो की गई है। फिर बात करते हैं, ये था आज का वीडियो। अब अपने बात करते हैं लास्ट वीडियोस के रिवीजन की। सो जनवरी महीने के 2021 के लिए ICC player of the month award से ऋषभ पंत जो कि इंडिया के और शबनीम इस्माइली जो कि साउथ अफ्रीका की है वुमेन्स कैटेगरी के लिए इसको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। फिर बात करते हैं किस राज्य ने शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए सांस अभियान स्टार्ट किया। सो मध्य प्रदेश के द्वारा बेसिकली ये स्टार्ट किया गया। इंडिया के जो फिफ्टी फर्स्ट में जो टाइगर रिजर्व है वो तमिलनाडु राज्य के अंदर इसका ओपन हुआ है और तमिलनाडु राज्य की ये फिफ्थ नंबर का टाइगर रिजर्व है और उसका जो नाम है वो श्री विल्लापुथुर मेघामलाई रखा गया है। फिर बात करते हैं बांग्लादेश कंट्री के अंदर फोर्टीनथवां या चौदहवां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव का आयोजन किया गया। जनरल के एस थिमैया को समर्पित जो संग्रहालय है उसका उद्घाटन रामनाथ कोविंद जी के द्वारा कर्नाटका के अंदर किया गया। फिर बात करते हैं स्टीव स्मिथ को अपने उनके करियर के अंदर थर्ड टाइम एलन बॉर्डर जो मेडल है उससे सम्मानित किया गया और जो वुमेन्स कैटेगरी के अंदर जो सम्मान दिया गया बेथी मुनी को दिया गया, जो कि बेलिंडा क्लार्क अवार्ड से उनको सम्मानित किया गया। फिर बात करते हैं ICC का जो 2023 तक का जो वैश्विक भागीदार बना है वो बाईजूस जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बनी। और फिर बात करते हैं किस बॉलीवुड अभिनेता का निधन अभी कुछ समय पहले हुआ, सो राजीव कपूर जी का निधन हो गया। फिर अपने बात करते हैं, ये था आज का वीडियो। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, current GKWithrevision channel को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी प्रेस कीजिए। यहाँ पर फोटो ऑफ द कैंडिडेट की जगह उस पर्सन का फोटो यहाँ पर लगाया जाएगा जो कि आज के कमेंट्स के अंदर जो क्वेश्चन मुझे पूछा गया है उसका आंसर मुझे नेक्स्ट वीडियो के अंदर देगा। फिर बात करते हैं यहाँ पर जो क्वेश्चन एंड आंसर जो दिखाए गए हैं आज के क्वेश्चन एंड आंसर्स है। At the last thanks for watching, thank you, thank you so much.